नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों आज के वीडियो में पढ़ेंगे हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में, और ये टॉपिक Rajasthan GK का बहुत ही महत्वपूर्ण है। अक्सर परीक्षा में इस टॉपिक में से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये आज का टॉपिक हमने लिया है, कक्षा बारह की पुस्तक है इतिहास की, जो पूर्व में राजस्थान बोर्ड द्वारा संचालित थी पाठ्यक्रम में। तो इस पुस्तक में से आपको authentic जानकारी ज़रूर मिलेगी और इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखें ताकि ये वीडियो लंबा भी हो सकता है, ज़रूर देखें। तो शुरुआत करते हैं। मेवाड़ पर आक्रमण करने की योजना को कार्य रूप में परिणत करने के लिए मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर स्वयं अजमेर जा पहुंचा। तो मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर के अंदर अकबर स्वयं कहां पहुंचा था? अजमेर। वहीं पर मानसिंह को मेवाड़ के विरुद्ध भेजी जाने वाली सेना का सेनानायक घोषित किया गया। अब मेवाड़ के खिलाफ सेनानायक किसको बनाया गया है? मानसिंह को सेनानायक घोषित किया। और तीन अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को मानसिंह सेना लेकर मेवाड़ विजय के लिए चल पड़ा। कब चला? तीन अप्रैल पंद्रह सौ छिहत्तर को मानसिंह सेना लेकर मेवाड़ को जीतने के लिए वहां से रवाना हो गया। दो माह मांडलगढ़ में रहने के बाद, दो माह कहां रुका? मांडलगढ़ भीलवाड़ा में रहने के बाद अपने सैन्य बल में वृद्धि कर मानसिंह खमनोर के खमनोर गांव के पास पहुंच गया। अब दो महीने मांडलगढ़ के पास रहने, मांडलगढ़ में रहने के बाद में मानसिंह खमनोर गांव के पास पहुंच गया। इस समय मानसिंह के साथ, अब देखिए कौन कौन थे। इस समय मानसिंह के साथ गाजी खां बदख्शी, ख्वाजा गयासुद्दीन अली, आसिफ खां, सैयद अहमद खां, सैयद हाशिम खां, जगन्नाथ कच्छावा, जगन्नाथ कच्छावा, सैयद राजू। तो दोस्तों अब देखिए आजकल के जो प्रश्न बन रहे हैं वो इस प्रकार से बनते हैं कि मानसिंह के साथ उस समय कौन-कौन था। तो एक बार वापस इस लाइन को रिपीट करते हैं। गाजी बदख्शी, गाजी खां बदख्शी, ख्वाजा गयासुद्दीन अली, आसिफ खां, सैयद अहमद खान, सैयद हाशिम खां, जगन्नाथ कच्छावा, सैयद राजू, मेहतर खां, भगवंत दास का भाई माधो सिंह, मुजाहिद बेग आदि सरदार उपस्थित थे। दोस्तों इस प्रकार से इतने लोग मानसिंह की सेना में उपस्थित थे। मुगल इतिहास में यह पहला अवसर था जब किसी हिंदू को इतनी बड़ी सेना का सेनापति बनाकर भेजा गया था। दोस्तों ये पहला मौका था जिस समय किसी हिंदू को मुगल सेना का इतना बड़ा सेनापति बनाकर भेजा था।
मानसिंह को मुगल सेना का प्रधान सेनापति बनाए जाने से मुस्लिम दरबारियों में नाराजगी फैल गई थी। बंदायूनी ने अपने संरक्षक नकीब खान से भी इस युद्ध में चलने के लिए कहा तो उसने उत्तर दिया कि यदि इस सेना का सेनापति एक हिंदू नहीं होता तो मैं पहला व्यक्ति होता जो जो इस युद्ध में शामिल होता। देखिए, नाराजगी यहाँ स्पष्ट बताई जा रही है कि बंदायूनी ने उसके संरक्षक नकीब खान को कहा था, जिसने ये बातें यहाँ लिखी है कि अगर हिंदू सेनापति नहीं होता तो मैं इस युद्ध में चलने वाला पहला व्यक्ति होता। ग्वालियर के राजा रामशाह और पुराने अनुभवी योद्धाओं ने राय दी कि मुगल सेना के अधिकांश सैनिकों को पर्वतीय भाग में लड़ने का अनुभव नहीं है। तो ग्वालियर के राजा था रामशाह और पुराने कई योद्धाओं ने बताया कि मुगल सैनिकों को पर्वतीय भाग में लड़ने का अनुभव नहीं है, अतः उनको पहाड़ी भाग में घेर कर नष्ट कर देना चाहिए। किंतु युवा वर्ग ने इस राय को चुनौती देते हुए इस बात पर जोर दिया कि मेवाड़ के बहादुरों को पहाड़ी भाग से बाहर निकलकर शत्रु सेना को खुले मैदान में पराजित करना चाहिए। अंत में मानसिंह ने बनास नदी के किनारे मोलेला में अपना शिविर स्थापित किया। तो दोस्तों यहां पर बात आ जाती है, अंत में कहां पर मानसिंह ने बनास नदी के किनारे मोलेला जगह है वहां पर अपना शिविर स्थापित किया। तो दोस्तों यहां प्रश्न बन सकता है, मानसिंह ने अपना कहां पर शिविर स्थापित किया? तो यहां मोलेला में। तथा प्रताप ने मानसिंह से छह मील दूर लोसिंग गांव में पड़ाव डाला। तो मानसिंह ने मोलेला गांव में पड़ाव डाला, शिविर लगाया और वहीं प्रताप ने मानसिंह से छह मील दूर लोसिंग गांव में पड़ाव डाल दिया था। तो दोस्तों ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताब है, इसमें ये आपको जानकारी मिलनी है। अक्सर छोटी गाइडों में ये जानकारी नहीं मिलती। मुगल सेना में तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं। मुगल सेना में हरावल, देखिए हरावल क्या चीज है, सेना का सबसे आगे वाला भाग हरावल कहा जाता है, सेना का सबसे आगे वाला भाव भाग। मुगल सेना में हरावल का नेतृत्व सैयद हाशिम कर रहा था। मुगल सेना में हरावल भाग का नेतृत्व सैयद हाशिम कर रहा था। उसके साथ मोहम्मद बादक्शी रफी, राजा जगन्नाथ और आसफ खान थे। तो दोस्तों मुगल सेना के हरावल भाग में हासिम खां, सैयद हासिम ये नेतृत्व कर रहा था। उसके साथ में मोहम्मद बादक्शी, रफ़ी, राजा जगन्नाथ और आसफ खां ये मुगल सेना के हरावल भाग में थे। दोस्तों यहाँ पर प्रश्न इस प्रकार से बन सकता है कि मुगल सेना के हरावल भाग में निम्न में से नहीं था या कौन था, इस प्रकार से प्रश्न बन सकता है। ये चार लोग आप देख रहे हैं, इन्हें नोट करके जरूर रखें। फिर है प्रताप की सेना के दो भाग थे। प्रताप की सेना के हरावल में हकीम खां सूरी अपने पुत्रों सहित ग्वालियर का रामशाह, पुरोहित गोपीनाथ, शंकरदास चारण जैसा, पुरोहित जगन्नाथ, शलुम्बर का चूड़ावत कृष्णदास, सरदारगढ़ का भीम सिंह, देवगढ़ का रावत सांगा और जयमल मेड़तिया का पुत्र रामदास आदि सम्मिलित थे। तो दोस्तों यहाँ पर maharanapratap के हरावल भाग के बारे में भी पूछा जाता है। तो maharanapratap के हरावल में हकीम खां सूरी अपने पुत्रों सहित ग्वालियर का रामशाह, रामशाह था जो अपने पुत्रों के सहित इस युद्ध में शामिल था। फिर है पुरोहित गोपीनाथ, शंकरदास। तो ये आप चीजें आप नोट कर लें, यहां से भी एक प्रश्न बनता है। दूसरे भाग में, दूसरे भाग का नेतृत्व सेना के केंद्र में रहकर स्वयं महाराणा कर रहे थे, यानी दूसरे भाग में maharanapratap केंद्र में रहकर खुद नेतृत्व कर रहे थे, जिनके साथ भामाशाह व उनका भाई ताराचंद था। तो maharanapratap के साथ जिस दूसरे भाग का नेतृत्व किया जा रहा था उसमें भामाशाह भी शामिल थे और उनका भाई ताराचंद भी शामिल था। तो इस प्रकार से ये पुस्तक में उनकी छवि दी गई है maharanapratap की, और यह है चैत्य का स्मारक। फिर बताया जा रहा है 18 जून 1576। तो दोस्तों ये तारीख याद रखिएगा, 18 जून 1576, इसी तारीख को हल्दी घाटी का युद्ध लड़ा गया था। दोस्तों कई पुस्तकों में 21 जून भी दे रखी है, लेकिन 18 जून 1576 राजस्थान बोर्ड की किताब के अनुसार सही है और यही तारीख सही है। तो 18 जून 1576 प्रातः काल प्रताप ने लोसिंग से हल्दी घाटी में गोगुंदा की ओर बढ़ती सेना का सामना करने का निश्चय कर कूच किया। युद्ध के प्रथम भाग में मुगल सेना का बल तोड़ने के लिए राणा ने अपने हाथी लूणा को आगे बढ़ाया, जिसका मुकाबला मुगल हाथी गजमुख, जिसको गजमुक्ता ने किया। तो दोस्तों यहां पर बात ध्यान रखिएगा, तो maharanapratap के हाथी का नाम था, यहां पर मुकाबला किया तो उसका नाम था लूना। लूना हाथी को आगे बढ़ाया, जिसका मुकाबला मुगल सेना का हाथी था गजमुख, अर्थात जिसे गजमुक्ता भी कहा जाता है, जिसने किया। गजमुख घायल होकर भागने ही वाला था कि लूना का महावत तीर लगने से घायल हो गया और लूना लौट पड़ा।
इस पर महाराणा के विख्यात हाथी राम प्रसाद को मैदान में उतारना पड़ा, क्योंकि Maharana Pratap का हाथी था विख्यात हाथी जिसका नाम था राम प्रसाद। फिर इस हाथी को मैदान में उतारना पड़ा। उससे पहले था लूना, ये हाथी फिर भाग गया था। दोस्तों वीडियो में बने रहिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिलने वाली है। युद्ध का प्रारंभ प्रताप की हरावल सेना के भीषण आक्रमण से हुआ। मेवाड़ के सैनिकों ने अपने तेज हमले और वीरतापूर्वक युद्ध कौशल द्वारा मुगल पक्ष की अग्रिम पंक्ति में वह बाएं पार्श्व को छिन्न भिन्न कर दिया। तो Maharana Pratap के हरावल ने बहुत ही भीषण युद्ध किया जिससे मुगल सेना की अग्रिम पंक्ति छिन्न भिन्न हो गई थी। बंदायूनी के अनुसार इस हमले में हमले से घबराकर मुगल सेना लूणकर्ण के नेतृत्व में भेड़ों के झुंड की तरफ भाग निकली। तो मुगल सेना इस आक्रमण से भयभीत हो गई थी और लूणकर्ण के नेतृत्व में भेड़ों के झुंड की तरह भागने, जिस प्रकार से भेड़ें भागती उस तरह से मुगल सेना भाग खड़ी हुई थी। इस समय प्रताप के राजपूत सैनिकों और मुगल सेना के राजपूत सैनिकों को मध्य फर्क करना कठिन हो गया। तो बंदायूनी ने बंदायूनी ने ये बात मुगल सेना के दूसरे सेनापति आसम खान से पूछी, आसफ खान से पूछी। आसफ खान ने कहा कि तुम तो तीर चलाते जाओ, राजपूत किसी भी और का मारा जाए, इससे इस्लाम का तो लाभ ही होगा। देखो बंदायूनी ने कहा, उसने आसम खान से पूछा था कि आप क्या करो, तीर चलाते जाओ, यानी राजपूत किसी ओर से ही मारा जाए लेकिन इस्लाम का तो लाभ ही होगा। मानसिंह को मुगल सेना का सेनापति बनाने का बंदायूनी भी विरोधी था, किंतु जब उसने मानसिंह को प्रताप के विरुद्ध बड़ी वीरता और चातुरी से लड़ते देखा तो प्रसन्न हो गया। तो बंदायूनी स्वयं भी मानसिंह को सेनापति बनाए जाने पर नाराज था, लेकिन जब राजपूतों के खिलाफ राजपूत को लड़ते हुए देखा तो बंदायूनी बहुत प्रसन्न हुआ। युद्ध के दौरान सैयद हासिम घोड़े से गिर गया। कौन? सैयद हासिम घोड़े से गिर गया और आसफ खान ने पीछे हटकर मुगल सेना के मध्य भाग में जाकर शरण ली। जगन्नाथ कच्छावा भी मारा जाता, किंतु उसकी सहायता के लिए चंदावल सेना में सबसे पीछे की पंक्ति, चंदावल किसे कहा जाता है? सेना में सबसे पीछे पीछे की पंक्ति होती है उसको चंदावल कहा जाता है, और हरावल होता है सेना की अग्रिम पंक्ति। चंदावल से सैन्य टुकड़ी लेकर माधो सिंह कच्छावा आ गया। मुगल सेना के चंदावल में मेहतर खान के नेतृत्व में आपात स्थिति के लिए सुरक्षित सैनिक टुकड़ी रखी गई थी।
अपनी सेना को भागते देख मेहतर खान आगे की ओर चिल्लाता हुआ आया कि बादशाह सलामत एक बड़ी सेना के साथ स्वयं आ रहे हैं। इसके बाद स्थिति बदल गई और भागती हुई मुगल सेना नए उत्साह और जोश के साथ लौट पड़ी। अब क्या हुआ, जब मुगल सेना भाग रही थी मैदान से तो कौन था? मेहतर खान था। उसने चिल्लाकर कहा बादशाह सलामत हैं और एक सैनिक टुकड़ी लेकर आ रहे हैं, जिससे मुगल सेना भागती हुई रुक गई और उनमें नया उत्साह आ गया और जोश के साथ उन्होंने वापस से युद्ध में उतर गए। राणा प्रताप अपने प्रसिद्ध घोड़े चेतक पर सवार होकर लड़ रहा था और मानसिंह मर्दाना नामक हाथी पर सवार था। तो महाराणा प्रताप चेतक नामक घोड़े पर सवार थे और मानसिंह मर्दाना नामक हाथी पर सवार थे और युद्ध कर रहे थे। रणछोड़ भट्ट कृत संस्कृत ग्रंथ अमर काव्य में वर्णन है कि प्रताप ने बड़े वेग के साथ चेतक के अगले पैरों को मानसिंह के हाथी के मस्तक पर टिका दिया। तो ये वर्णन किसमें मिलता है? रणछोड़ भट्ट द्वारा लिखा गया काव्य संस्कृत का अमर काव्य, जिसमें वर्णन मिलता है कि महाराणा प्रताप का घोड़ा चेतक, जिसके पैर मानसिंह के हाथी मर्दाना के मस्तक पर टिका दिए थे और अपने भाले से मानसिंह पर वार किया। मानसिंह ने होदे में नीचे झुककर अपने को बचा लिया, किंतु उसका महावत मारा गया। इस हमले में मानसिंह के हाथी की सूंड पर लगी तलवार से चेतक का एक अगला पैर कट गया। मानसिंह की हाथी की सूंड में एक तलवार लगी हुई थी, जिससे महाराणा प्रताप के घोड़े चेतक का एक अगला पैर कट गया था। प्रताप को संकट में देखकर बड़ी सादड़ी के झाला बिद्दा। अब दोस्तों यहां पर देखिए, अब प्रताप संकट में थे तो बड़ी सादड़ी के झाला बिद्दा। तो दोस्तों यहां पर झाला अजा और झाला बिद्दा में लोगों के बहुत कंफ्यूजन रहती है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। बड़ी सादड़ी के झाला बिद्दा ने राज के छत्र स्वयं धारण कर युद्ध जारी रखा। जो महाराणा प्रताप के राजकीय चिन्ह थे उनको झाला बिद्दा ने स्वयं धारण कर लिया और फिर युद्ध को जारी रखा और प्रताप ने युद्ध को पहाड़ों की ओर मोड़ लिया। हल्दी घाटी से कुछ दूर बलीचा नामक स्थान पर घायल चेतक की मृत्यु हो गई। तो यहां पर प्रश्न बन जाता है, हल्दी घाटी के युद्ध से दूर कुछ चेतक नामक घोड़े की मृत्यु कहां पर हुई थी? बलीचा नामक स्थान पर चेतक की मृत्यु हो गई थी, जहां उसका चबूतरा आज भी बना हुआ है। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की तरफ से, अब देखिए हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की तरफ से लड़ने वाले तरफ से झाला बिदा, मानसिंह सोनगरा, जयमल मेड़तिया, जयमल मेड़तिया का पुत्र रामदास रामसा और उसके तीन पुत्र शालीवाहन, भवानी सिंह, प्रताप सिंह। रामसा के तीन पुत्र थे कौन कौन? शालीवाहन, भवानी सिंह और प्रताप सिंह वीरता का प्रदर्शन करते हुए मारे गए थे। तो दोस्तों ये maharanapratap की तरफ से हल्दी घाटी के युद्ध में लड़ते हुए झाला विद्दा, मानसिंह सोनगरा और जयमल मेड़तिया का पुत्र रामदास और रामसा और उसके तीन पुत्र शालीवाहन, भवानी सिंह और प्रताप सिंह वीरतापूर्वक लड़ते हुए मारे गए। तो यहां से भी आपके एक प्रश्न बन सकता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर है सलूम्बर का रावत कृष्णदास चूड़ावत, गहने राव का गोपाल दास, भामाशाह, ताराचंद आदि रण क्षेत्र में बसने वाले प्रमुख सरदार थे। तो दोस्तों ये लोग बच गए थे। सलूम्बर का रावत कृष्णदास चूड़ावत था, घाणे राव का गोपाल दास और भामाशाह और उसका भाई ताराचंद आदि इस युद्ध में बच गए थे। फिर जब युद्ध पूर्ण गति पर था तब प्रताप ने युद्ध स्थिति में परिवर्तन किया, युद्ध को पहाड़ों की ओर मोड़ दिया। मानसिंह ने मेवाड़ सेना का पीछा नहीं किया। मुगलों द्वारा प्रताप की सेना का पीछा नहीं करने के बंदायूनी ने तीन कारण बताए हैं। तो वह तीन कारण देखते हैं क्या है। उसमें पहला कारण है जून माह की झुलसाने वाली तेज धूप, क्योंकि जून के महीने में बहुत तेज धूप पड़ रही थी, जिस वजह से मानसिंह की सेना ने प्रताप की सेना का पीछा नहीं किया। मुगल सेना की अत्यधिक थकान से युद्ध करने क्षमता नहीं रहना, यानी मुगल सेना थक गई थी। मुगलों को भय था कि प्रताप पहाड़ों में घात लगाए हुए हैं और उसके अचानक आक्रमण से अत्यधिक सैनिकों का जीवन खतरे में पड़ जाएगा, तो इस कारण भी मुगल सेना ने उसका पीछा नहीं किया। और दोस्तों अब वीडियो में बस थोड़ा ही बचा है टॉपिक्स। इस तरह अकबर की इच्छा अनुसार वह न तो प्रताप को पकड़ सका अथवा मार सका और न ही मेवाड़ की सैन्य शक्ति का विनाश कर सका। अकबर यह सैन्य अभियान असफल रहा। पासा maharanapratap के पक्ष में था। युद्ध के परिणाम से खिन्न अकबर ने मानसिंह और आसफ खान के कुछ दिनों दिनों के लिए ड्योढ़ी बंद कर दी, अर्थात उनको दरबार में सम्मिलित होने से वंचित कर दिया। अब ना मानसिंह और आसफ खान maharanapratap को मार सके ना पकड़ सके, जिसकी वजह से अकबर उनसे नाराज हो गया था और उनको कुछ दिनों के लिए दरबार में सम्मिलित होने से वंचित कर दिया था। सहसा अकबर की विशाल साधन संपन्न सेना का गर्व मेवाड़ सेना ने ध्वस्त कर दिया था।
जब राजस्थान के राजाओं में मुगलों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित कर उनकी अधीनता मानने की होड़ मची हुई थी, उस समय प्रताप द्वारा स्वतंत्रता का मार्ग चुनना निस्संदेह सराहनीय कदम था। तो दोस्तों, इस प्रकार से कक्षा बारह की पुस्तक में हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आप लोगों के बीच में साझा की हैं, जो वाकई में बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में एक बार आप दोबारा से इस वीडियो को देखें, कुछ मैंने लाइनें अंडरलाइन की, आप इसको नोट्स के रूप में ज़रूर उतारें ताकि कुछ प्रश्न आप लोगों के बन सकते हैं इस प्रकार से। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार से मैं आप लोगों के साथ में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों के बीच में साझा करता रहूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और एजुकेशन न्यूज़ तो आपको चैनल पर हमेशा मिलती रहेगी, जो भी न्यूज़ आएगी, और साथ साथ में इस प्रकार से आप लोगों को वीडियो मिलते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।